गणा नमस्कार दोस्तो चलिए हम लोग ब्धे ढिप्ट वाले एक लेटर को लिखते हैं पर जहसे कि आपको कुछा जाएगा थे कि अपने आपको इपने अंकल प्सेट को थैंक्स दिया एक टśके लिए आपको अपने अंकल को थैंक्स बोलना है और इसमें यह य लिखना है तो अपने उंकल को व्द्रीन देने के रिखने है जिसमें आपको आपको सेंडर एड्रेस जो है अगर ह안 में अपने बहूंत ऐटर सेंडर न है देखने में एड्रेस में एड्रेस दिया है तो उसी एड्रेस को आपको क्या करना है सबसे उपर उतारना है इसलिए यह जगा छोड़ा गया है आपको एड्रेस अपने मन से लिखना है यहां लिखा है सेंडर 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 इसके जगहां में केवल एड्रेस लि कीन मुप Hm जब यहां से करके शुरू होता हैं यहां अपने से लिखना है अब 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 को आप लेटर लिखना है तो आपको सबसे पेले क्या लिखना है my dear uncle इसके बाद एक कोमा देना है कोमा के जश्ट बाद आपको सुरू करना है how are you question mark इसका मिनिंग क्या हुआ आप अंकल से पूछ रहे कि अंकल आप कैसे हैं तो उसी का यहां लिखा गया how are you ठीक है अंकल आप कैसे हैं यहां तक आपने अंकल से question किया question marks दे दिया ठीक है अब आपने करना क्या है उसके बाद आपको लिखना है I am fine and I hope you also fine इसका मतलब क्या हुआ देखिए एक छोटा छोटा हम लोग एक step को बढ़ाएंगे आगे ताकि आपको याद करने में आसा नहीं हो सबसे पहले आपको लिखना I am fine इसका मतलब हो गया मैं अच्छा हूँ I am fine का मतलब क्या हो गया मैं अच्छा हूँ उसके बाद आपको जोड़ना है and and का मतलब क्या होगे और I hope you मैं आसा करता हूँ कि आप यू मतलब क्या होगे आप अंकल को बोल रहे है hope मने आसा करना सबसे पहले आपको लिखना होगा I am fine मतलब इसका क्या हो गया मैं अच्छा हूँ उसके बाद आपको लिखना and I hope you also fine आप मैं आसा करता हूँ आप भी अच्छे होंगे यहां तक आपका सेंटेंस खतम हो गया अब नेक्स्ट देखिए क्या लिखना आपको लिखना इस्टडे अच्छा इस्टेड्य का मतलब हो गया बीता हुआ कल ठीक है यानी आप बीटेवे कल का बात कर रहें ठीक है जो बीद चुका है ठीक है इस्टडे के बार है को आपको लिखना है इसके बार लिखना है I received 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 your gift तो आप बोल रहे हैं कि आपको आपको आप खुद आपको पूरा लिखना है यह यूर गिफ्ट पार्सल वीच यू सेंड मी वीच यू सेंड मी वीच यू सेंड मी ओन ठीक है आपको लिखना है कि मुझे आपका पार्सल गिफ्ट जो आपने भेशा था मुझे क्या हो चुका है नहीं कि आपने भेशा था कि लिए daos बेजा था पार्सल गीप्ट वो मुझे क्या हो चुका है मिल चुका है कि लिए यहां तक आपको छोटा-छोटा इस टेप में याद करके जाना है इतना लिखने के बाद आप पैरागरफ को चेंज करीएगा इसके वाल लिखा है I got many gifts from my friend क्या हुआ इसका मतलब I got का मतलब होता प्राप्त करना ठीक है I got का मतलब क्या होता प्राप्त करना I got many gifts from my friends इसका मतलब मुझे अपने friends से बहुत gift मिले मने many gifts मुझे बहुत प्रकार के gift मिले ठीक है अपने फ्रेंड से मुझे बहुत ही या अधिक या भिन भिन प्रकारों का मिला उसी को यह लिखा गया I got many gifts from my friends but मतलब यह कह रहा हो लेकिन but yours is yours is का मतलब आपका yours is the best of all लेकिन आपका जो गिप्ट जो था आपका वह सब में क्या था सबसे बेश्ट था सबसे अच्छा था यानि फ्रेंड्स के दवारा तो बहुत सारा गिप्ट मिला लेकिन उन सारे गिप्ट में आपका गिप्ट क्या था एकदम बेश्ट था इसी सेंटेंस को यहां से यहां तक लिखा गया है जो लिखा है I got many gifts from my friends but yours is the best of all ठीक है इसके बाद हम लोग का यह full stop हो गया इसके बाद लिखना है इसके बाद fully stop देना है उसके बाद लिखा हुआ है आपको लिखना है everyone liked it very much everyone liked it very much का मतलब हो गया यहाँ जितने भी लोग थे जितने भी वहाँ परिवेक्टी थे या सभी लोगों को यह गिप्ट के आया बहुत पसंद आया very much बहुत पसंद आया ठीक है उसके बाद fully stop के बाद आपको लिखना है this watch is a symbol of your love for me इसका मतलब हो गया आपने जो यह गिप्ट दिया है जो आपने watch दिया है जो आपने smart watch दिया यह एक तरह से क्या है आपके प्यार का म मेरे लिए एक तरह का symbol है यानि प्रतीक है तो लिखा हुआ है this watch is a symbol of your love for me आपके प्यार के लिए यह क्या है मेरे लिए आप इतना प्यार हमसे करते हैं कि उसका एक क्या है प्रतीक है symbol है कि लिए यहां तक उसके बाद आपको लिखना है I thank you आप धन्यवाद देंगे अपन इतने बाद तो ही यहां से लिखना है I thank you for this beautiful gift बस इतना लिखने के बाद आप देखिए इसको छोटे-छोटे sentence में याद करिए ठीक है इतना लिखने के बाद आपको लाश्ट में लिखना है your loving nephew मतलब यह जो अंकल को लिखा जा रहा है यानि वह जो लिख रहा हूँ क्या अंकल का नेफियू लगे जिसको भतीजा या भतीजी मों करते है तो यह जो लिखना है यह लभिंग नेफियू यानि भतीजा ठीक है अब इसके बाद अपना नाम आपको लिखना है यहां पर कुछ भी आपको क्या लिखना है अपना नाम लिखना है अब लिखना है अगर में नाम आपका दे दिया के यू आर अमित यू आराम यू आर अंकीत तो आपको उसी नाम को लिखना है अगर नाम कुछ नहां हो तो खुद का नाम यहां आप लिख सकते हैं ठीक है तो यह देखिए हम लोग बद्देगीप्ट वाला एक लेटर था आपको सेवड इसी तरह और बहुत छोटा sentence में यहां लिखा हुआ आपको याद करने में प्रावलम जादा नहीं होगा ठीक है चलिए तो हम लोग देखिए यह हम लोग का एक लेटर कंप्लीट है इस ट्राइब का लेटर आपसे exam में पूछा जाता है ठीक है चलिए तो हम लोग मिलते हैं नेक्स वी